नमस्ते दोस्तों, Kamini के kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चिल्ली पोटैटो, जो कि आप महंगे दामों में मार्केट से जाकर के खाते हैं। बहुत ही क्रिस्पी करारे चिल्ली पोटैटो आप इस तरीके से बनाएंगे ना, तो गारंटी से कहती हूँ बच्चे उंगलियां चाट चाट के खाएंगे और बच्चे अब रेस्टोरेंट मार्केट जाने की जिद बिल्कुल नहीं करेंगे। वो जिद करेंगे तो यही कि हम घर में ही खाएंगे, क्योंकि इतने ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी चिल्ली पोटैटो आप घर में बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। नो फेल रेसिपी है, 10 मिनट में बन करके तैयार हो जाते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले जो हमें आलू चाहिए, जो आलू होते हैं ना वो थोड़े बड़े साइज़ के लेंगे तो बड़े बड़े बन करके तैयार होंगे। फिर आपके पास जैसे हों आप आलू ले लीजिएगा। तो आलू को हमें सबसे पहले छील लेना है। छिलनी की हेल्प से हम आलू को छील लेंगे। फ्रेंड्स, जो मार्केट में चिल्ली पोटैटो मिलते हैं ना, तो बड़े बड़े साइज़ के मिलते हैं, क्योंकि बड़ा आलू लेंगे तो साइज़ बड़ा होगा, देखने में बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे, बिल्कुल मार्केट स्टाइल ये बन करके तैयार भी होंगे। तो चलिए, अब हमने इस तरीके से आलू छील लिया है। और फ्रेंड्स, एक बात मैं और आपको बता दूं, चिल्ली पोटैटो होते हैं ना, वो कई तरीके से बनाए जाते हैं, वो हम आगे बात करेंगे। फ़िलहाल हमने आलूओं को छील करके इसी तरीके से तैयार कर लिया है और अब हम इन आलूओं को कट करेंगे। तो कट कैसे करना है, बहुत ही सिंपल तरीका है। आलू को लेंगे और इधर से हम हटा देंगे और ठीक पीछे से भी हम इसे हटाएंगे, थोड़ा थोड़ा साइड से हटा देंगे इस तरीके से। तो ये जो आलू है ना, स्क्वायर शेप में हो जाएगा और इस तरीके से कट कर लेंगे। और ये जो पार्ट हमारे आलू के निकले ना, इन पार्ट्स की हम सब्ज़ी बना लेंगे। तो बस इस तरीके से कट करना है और बीच से भी हमें इन्हें इस तरीके से कट कर लेना है। देखिए एकदम परफेक्ट। बस इसी तरीके से हमें आलूओं को कट करके तैयार कर लेना है। और जब आलू कट करें तो तुरंत से पानी में ही डाल दीजिएगा, ताकि जो है ना आलू में से स्टार्च ख़त्म हो जाए। और आलू में से स्टार्च ख़त्म हो जाता है तो आलू क्रिस्पी हो जाते हैं। और बस इसी तरीके से लीजिए, हमने सारे जो है आलू कट कर लिए हैं। तो मैं यहाँ ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, आगे मैं आपको बताऊँगी। तो चलिए, इन्हें 2 से 3 बार बढ़िया से धो लिया है और एक इस तरीके के स्टेनर ले लेना है, इसमें रख देना है ताकि जो भी इसमें पानी हो ना वो नीचे बास्केट में चला जाए, यानी नीचे हमने लगा दिया है उसमें चला जाए, बिल्कुल ड्राई हो जाए। कुछ ही मिनटों में ये ड्राई हो जाते हैं। और अब यहाँ पे हम लेंगे शिमला मिर्च।
तो यहाँ पे फ्रेंड शिमला मिर्च मैं ग्रीन वाली ले रही हूँ क्योंकि यही इजी अवेलेबल होती है। और जो चिली पटैटो होते हैं ना, उनमें कई तरीके की सब्जियां ऐड की जाती हैं, जैसे कि ग्रीन शिमला मिर्च हो गई और रेड पेपर हो गई और येलो पेपर भी हो गई। जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो तीनों ही मैंने आपको बता दिए, लाल वाली हो, पीली वाली हो, हरी वाली हो, जो भी आपके पास हो आप यहाँ पे ले लेना। फ़िलहाल घरों में ग्रीन वाली ही अवेलेबल होती है हमेशा, तो मैंने वही ली है। साथ में एक बड़ा प्याज लिया है और उनकी पेटल्स को भी हमें अलग कर लेना है। तो देखिए किस तरीके से मैं पेटल्स को निकाल रही हूँ और जो आगे का पार्ट प्याज के बच जाता है, जो छोटा वाला होता है, उसे हम नॉर्मल चॉप कर लेंगे क्योंकि हमें प्याज की आगे चॉपिंग, कटा हुआ प्याज की भी ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। अब यहाँ पे मैंने 2 से 3 बीन्स ले ली हैं और बीन्स मेरे बच्चे नहीं खाते हैं, लेकिन फिर भी मैंने ले ली है ताकि हेल्दी भी हो जाए और लुकिंग भी बीन्स से अच्छी आ जाती है। चलिए अब यहाँ पे आलू जो है ना हमारे जो है ज़्यादा नहीं ड्राई हुए हैं, लेकिन हो गए हैं। और आप चाहे तो इसे टॉवल से गीले जो है सूखे कपड़े से पोंछ लेना ताकि ये बिल्कुल गीले ना रहें। अब यहाँ पे सबसे पहले नमक डालेंगे, साथ में काश्मीरी लाल मिर्च ताकि मार्केट वाला कलर आ सके, थोड़ी सी काली मिर्च डालूंगी और इसी स्टेज पे अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे क्योंकि अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना, ये चिल्ली पटैटो में जो है बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और एक तरीके से जान भी होता है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर, आप अरारोट ले सकते हैं, जो भी आपके पास कॉर्नफ्लोर हो तो कॉर्नफ्लोर ले लीजिएगा, अरारोट हो तो अरारोट भी ले सकते हैं। तो लगभग ये 6-7 चम्मच के करीब यहाँ पे होगा। अब यहाँ पे इसे हाथों से हमें मिक्स कर लेना है और जैसे नमक, अरारोट और आलू मिलेंगे ना, तो आलू जब नमक में मिलता है तो मॉइस्चर रिलीज़ करता है। इसी मॉइस्चर से ये जो अभी सूखा सूखा सा आपको पाउडर लग रहा है ना, इसमें मॉइस्चर आ जाएगा, वो मैं अभी दिखाऊंगी। फ़िलहाल अभी हम इसे मिक्स कर लेते हैं और जैसे जैसे इसे हम मिक्स करके छोड़ देंगे ना, और आप देखिएगा इसमें हल्का सा मॉइस्चर आ जाएगा। और बस इसे अच्छे से हमें इस तरीके से मिक्स कर लेना है ताकि इन पे बहुत ही बढ़िया कोटिंग हो जाए। और ये देखिए बढ़िया से कोट हो गए हैं ना, अभी ये बिल्कुल ड्राई है, अभी थोड़ा सा मॉइस्चर आएगा इसमें। चलिए अब इसे छोड़ देते हैं और कढ़ाई में डालते हैं तेल। तेल को बढ़िया से गर्म कर लेना है। जब तेल अच्छा गर्म होगा तभी बहुत ही परफेक्ट हमारे फिंगर बनेंगे। तो यहाँ पे हम चिली पटैटो बना रहे हैं ना, तो यहाँ पे फिंगर भी इसी तरीके से बनाए जाते हैं। तो देखिए इनमें मॉइस्चर आ गया ना, ये देखिए।
तो चलिए, जब तेल बहुत अच्छा गर्म हो तब एक एक करके हमें इन्हें डाल देना है। तो दोस्तों, मैं आपसे एक बात और शेयर करना चाहती हूँ। जो मेरे बेटे हैं दो और बेटी, तीन बच्चे हैं, तो तीनों में ये होता है कि बेटी चिली पटैटो पसंद करती है और बच्चे मेरे फिंगर पसंद करते हैं। तो दोनों की ही डिमांड से मैं इस तरीके से बना रही हूँ ताकि जो मेरे छोटे बेटे हैं वो फिंगर खा लें और मैं और मेरी बेटी जो है चिली पटैटो खा ले। तो दोनों ही चीज़ों का आपको इसमें स्वाद मिलेगा। इसे ड्राई रखेंगे तो आपके फिंगर तैयार हैं। बस मोमो वाली चटनी बना लीजिएगा और फिंगर इसी तरीके से तैयार हो जाएंगे। और देखिए बिल्कुल ड्राई हो जाते हैं, बिल्कुल आपस में चिपकते नहीं हैं। डालने के बाद तुरंत से टच नहीं करना है। जब तेल की जो बबल्स हैं वो कम हो जाते हैं तभी आपको एकदम दिखाई देने लगेंगे, तभी आपको इन्हें अलट पलट करना है। टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, ये आपस में चिपकते नहीं। अगर तेज तेल गरम होगा ना तो बिल्कुल नहीं चिपकेंगे, अगर ठंडा तेल में आप डाल देंगे तो चिपक जाएंगे। इस बात का ध्यान ज़रूर से रखना। जब तेल अच्छा गर्म हो तभी को आपको इसमें ऐड करनी है। और लीजिए भाई, हमारे ये फिंगर बन करके तैयार हैं। बहुत ही झटपट बनाए हैं हमने। और आप इसे मोमो वाली चटनी अगर तीखी वाली हो ना उसके साथ एंजॉय करिएगा, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए फ़िलहाल हम एक बैच हमने बना लिया है। तो ये तो जा रहा है मेरे बेटों के पास, जो कि मोमो की चटनी मैंने बनाई है, उसके साथ एंजॉय करेंगे। चलिए सेकंड बैच इसी तरीके से बना लेते हैं, जो कि बनेगा चिल्ली पटैटो। तो चलिए फटाफट से हम जो है इस तरीके से हाई, देखिए तेल कितना गर्म है, हाई फ्लेम पे गैस करके आपको ये डालने हैं। और ये देखिए कितना तेल गरम है, ये भी आपको आवाज़ सुनाई दी है। और बस कुछ ही सेकंड के बाद आप देखिए इन्हें अलट पलट करेंगे और ये देखिए बिल्कुल चिपकते नहीं हैं। और सबसे बढ़िया इंडिकेशन ये होता है कि ये जो जब फ्राई हो जाते हैं ना, बढ़िया से क्रिस्पी हो जाते हैं, तो ये ऊपर को आने लगते हैं, बिल्कुल झाग कम हो जाता है तेल का। देखिए कितने बढ़िया फ्राई हो रहे हैं, बिल्कुल ऊपर आ गए ना। ये इंडिकेशन होता है कि फिंगर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए इसी तरीके से हमने दोनों ही बैच बना लिए हैं। और ये देखिए, तो फ्रेंड्स जब हम दुकान पे लेने जाते हैं ना तो वो लोग दोबारा से फ्राई करते हैं, लेकिन आप चाहें तो यहाँ पे एक्स्ट्रा क्रिस्पी चाहें तो आप दोबारा से फ्राई कर सकते हैं, लेकिन हम घर में झटपट बना रहे हैं तो दोबारा फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हाई फ्लेम पे फ्राई किया, बहुत ही क्रिस्पी है। अब थोड़ा तेल लेंगे, उसमें हम प्याज डालेंगे कटा हुआ, 1 चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट है ना, जो कि बहुत बहुत ज़रूरी होता है बहुत ही बढ़िया इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही आ जाते हैं, क्योंकि चिल्ली जो पोटैटो होते हैं ना, इसमें लहसुन और अदरक का फ्लेवर बहुत पसंद सभी को आता है और फ्लेवर इनका बहुत अच्छा भी लगता है। चलिए थोड़ी सी हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। साथ में एक शिमला मिर्च और प्याज की पेटल्स मैंने डाली हैं। सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है, फ्लेम लो कर दीजिए। साथ में डालिए 1 चम्मच टोमेटो केचप और 1 चम्मच मैंने यहाँ पे जो है चिल्ली सॉस ली है, साथ में टोमेटो केचप, थोड़ा सा ग्रीन सॉस और सोया सॉस डाल दिया है। और ये सब मसालों का हमें सॉसेज यहाँ पे डालनी है। साथ में स्वाद के अनुसार नमक और बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप काली मिर्च ऐड कर दीजिएगा और कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है। ये जो सॉसेज है ना, इनमें ही अपना फ्लेवर है जो कि इसको बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगा। तो चलिए अब यहाँ पे जिसमें हमने अरारोट में सब चीज़ों को मिक्स किया था ना, तो अरारोट को थोड़ा सा डाल देंगे, क्योंकि जो आलू जिसमें मिक्स किए थे ना, थोड़ा बहुत अरारोट जो है नीचे बैठ जाता है, तो वही बचा हुआ है, वही मैंने ऐड किया है। आप चाहे तो 1 चम्मच अरारोट पानी में घोल करके ऐड कर दीजिएगा। थोड़ा सा पानी और ऐड किया है ताकि इसकी जो सॉस है ना, ये गाढ़ी हो जाए। और जब सॉस में इस तरीके से उबाल आ जाएगा तब यहाँ पे हमें ये पोटैटो ऐड करनी है। तो यहाँ पे जो सॉस हमने बनाई है ना, कुछ लोग बहुत ज़्यादा पतली यानी बढ़िया से इसमें कोटेड वाली खाना पसंद करते हैं, कुछ लोग थोड़े ड्राई पसंद करते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। अगर इस तरीके से खाते हैं तो थोड़ा पानी ऐड कर दीजिएगा, बिल्कुल ड्राई खाते हैं तो पानी ऐड मत कीजिएगा। और फटाफट से इसे हमने मिक्स कर लिया है। सिर्फ 30 से 40 सेकंड ही इसे मिक्स करना है। सॉसेज ऑलरेडी पकी हुई हैं, सब्जियां भी हमारी बहुत अच्छे से पक गई हैं। सब्जियों को ओवर कुक मत करना, वरना फ्लेवर और क्रंचीनेस ख़त्म हो जाता है। लास्ट में मैंने इसमें बीन्स डाली है और लीजिए भाई, हमारे टेस्टी से चिल्ली पोटैटो बन करके तैयार है। honey chilli potato बोलते हैं, कुछ लोग इसमें हनी ऐड कर देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स जो हम टोमेटो केचप डालते हैं ना, उसमें काफ़ी मिठास होती है, तो बिल्कुल हनी यहाँ पे ऐड मत कीजिएगा। अगर आपको हनी का फ्लेवर पसंद हो तो थोड़ा सा हनी ऐड कर दीजिएगा। और लीजिए बिल्कुल मार्केट रेस्टोरेंट स्टाइल हमारे ये honey chilli potato, इसका नाम है पता नहीं क्यों, लेकिन सॉस से ही इतनी मिठास आ जाती है, हनी चीनी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। और देखिए कितने ज़्यादा टेम्पटिंग ये लग रहे हैं। तो है ना फ्रेंड्स, कितनी फैंटेस्टिक रेसिपी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मेहनत पसंद आई हो, तो प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट करना तो बनता ही है। और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप सभी को पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है।
और लीजिए भाई, रेस्टोरेंट जा कर के महंगे दामों में क्यों खाना। आप एक प्लेट चिली पोटैटो लेते हैं ना, कम से कम आपको 120 रुपये तो पे करना ही पड़ता है। और सिंपल सी आलू आप लीजिए और घर में ही एंजॉय कीजिए। जितना हमने बनाया है ना, कम से कम 200-250 रुपये तो हमें इतने का पे करना पड़ता है। तो बस इतना महंगे दामों में मार्केट जाके मत खाइए, हेल्दी तरीके से बनाइए, बच्चों को खिलाइए, घर में ही एंजॉय कीजिए। बाहर की चीज़ें कैसी होती हैं आपको पता है, जो ऑयल होता है जिसमें फ्राई करते हैं वो कितनी बार वो लोग रीयूज़ करते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक भी होता है। तो घर में बनाइए टेस्टी तरीके से और एंजॉय करिए, क्योंकि आलू जो है ना सभी बच्चों को पसंद होते हैं। तो सिंपल जो है बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। और मैं आपको बताती हूँ, देखिए कितने क्रिस्पी करारे बन करके तैयार हुए हैं फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बने हैं। जल्दी जाइए इस वीडियो को बनाइए और कैसे बने मुझे कमेंट्स करके बताना बिल्कुल ना भूलना। बहुत टेस्टी बनेंगे उम्मीद करती हूँ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए।